Hello everyone, good evening. और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ law of attraction की morning routine और इवनिंग routine. ये बहुत शॉर्ट में और बहुत ही इफ़ेक्टिव routine है। इसके लिए आपको घंटों प्रैक्टिस करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है या बहुत ताम झाम करने की ज़रूरत नहीं है या मेंटल बहुत सारा आ, काम करने की ज़रूरत नहीं है। और ये my dear friend, अगर आपने केवल सात दिन भी फॉलो कर लिया कंटिन्यूसली तो ट्वेंटी वन डेज़ तक वो अपने आप ही वो आपकी routine में आ जाता है और ट्वेंटी वन डेज़ से नाइन्टी डेज़ में routine में आ जाता है। और जैसे ही नाइन्टी डेज़ कंप्लीट किए तो वो आपके ब्रेन को रीस्ट्रक्चरिंग या रीअरेंजिंग करना शुरू कर देता है। तो अब देखिए, किसी भी चीज़ की continuous practice for three month, तीन महीने तक किसी भी चीज़ की प्रैक्टिस हार्ड वायरिंग क्रिएट कर देती है और उसके बाद आप खुद ही वैसे बन जाते हो और चीज़ें ऑटोमेटिकली आपकी लाइफ में अच्छी होती जाती हैं। तो सबसे पहले आपको morning में आपका जो भी टाइम हो, एक्चुअली ये routine मैं खुद फॉलो करती हूँ क्योंकि मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं रहता है, ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटा, कभी हो सकता है ज़्यादा टाइम रहता है तो मैं उसी चीज़ को एक्सटेंड कर लेती हूँ, क्योंकि कई बार जब हम मेडिटेशन में बैठते हैं तो इतना बढ़िया महसूस होता है कि उससे बाहर निकलने का मन ही नहीं करता है। तो my dear friend, आप भी इस routine को अपना सकते हो, बहुत ही बढ़िया है। सबसे पहले जब आप उठते हो तभी आपको कुछ एफर्मेशंस बोलनी है। इवन कई बार हमारी आँख खुल जाती है, छः बजे आँख खुल जाती है, पर साढ़े छः पे हम बेड छोड़ते हैं, तब उस बीच भी आप शुरुआत में जो भी है आप थैंकफुल गिविंग देना शुरू कीजिए या thank you बोलना शुरू कीजिए। आप अपने नए डे के लिए thank you बोलिए। आप अभी लाइव हो, ईश्वर ने आपको फिर से एक और दिन दिया, जिंदा रखा, उसके लिए आपको थैंकफुल होना चाहिए। क्योंकि जब हम थैंकफुल रहते हैं तो हम हमारे पास अबंडेंस की फ्लो बढ़ जाता है। और जब हमारी लाइफ में सब तरफ लग्जरी, ब्यूटी, अच्छे लोग, अच्छा एनवायरनमेंट, जब ये अच्छे गुण वाले लोग या इवेंट या कंडीशन होती तो हमारी लाइफ बहुत अच्छी होती है, हमारी लाइफ की क्वालिटी बढ़ जाती है। रोज़ रोज़ के झगड़े या फिर अनफेवरेबल कंडीशन या किसी से जो भी हम चाहते हैं वैसा नहीं होना या कॉन्फ्लिक्ट्स होना, इस तरह की बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होती है। आप एक दिन करके देखिए, आपकी लाइफ बदलना उसी दिन से शुरू हो जाएगी। क्योंकि जब हम ग्रेटफुल हार्ट में रहते हैं तो सभी लोग हमारे पास जो आएंगे वो ऑलरेडी ग्रेटफुल वाले ही होंगे या आपको अच्छी फीलिंग देने वाले ही होंगे। तो सबसे पहले तो आप पाँच या छः सेंटेंस ऐसे बनाइए, या जो आप सबसे पहले जो मैं देती हूँ वो तो नए दिन के लिए देती हूँ या मेरी इस लाइफ के लिए देती हूँ। उसके बाद मैं अपने पेरेंट्स को, फिर अपनी फैमिली को या अपने क्लोज़ जो भी हैं उनको भी आप thank you बोल सकते हो। उसके बाद आप अपनी हेल्थ के लिए, अपनी फैमिली के हेल्थ के लिए बोलिए। उसके बाद आप पांच जो एलिमेंट है हमारे पंच महाभूत, एयर, फायर, अर्थ, स्काई या स्पेस और वाटर, इन चीज़ों के लिए थैंकफुल बोलिए। फूड के लिए thank you बोलिए। आपके पास सारी चीज़ें जो भी आप इवन बेड के लिए भी thank you बोल सकते हो, अपने ब्लैंकेट के लिए बोल सकते हो, एसी, फ़ैन जो भी उसके लिए बोल सकते हो। तो आपको उस टाइम आधा घंटे केवल थैंकफुल की एफर्मेशंस बोलनी है और उसको रियली में देना है। और सच बात है, अगर आप ज़िंदा हो आज तब तो ये सारी चीज़ें आपके पास आ रही हैं, आप देख पा रहे हो, सुन पा रहे हो, तभी आप ये वीडियो देख रहे हो, सुन रहे हो। तो ये बहुत बड़ी चीज़ है, ये कोई मामूली चीज़ नहीं है, पर हम इसको टेक it easy लेते हैं हमेशा। बट जो law of attraction को फॉलो करते हैं, वाकई में लाइफ को समझते हैं, उसकी इम्पोर्टेंस, तो वो ये चीज़ को मानते हैं कि वाकई में हमारे लिए हर दिन ज़िंदा सो के उठना भी बहुत बड़ा अचीवमेंट है। सब कुछ केवल मटेरियलिस्टिक चीज़ें नहीं होती हैं, अपने अपने को एक शांति मिलना, एक नई लाइफ मिलना, ये भी बहुत बड़ी चीज़ होती है। तो आप सबसे पहले तो इस तरह से ग्रेटिट्यूड दीजिए और कुछ एफर्मेशंस बनाइए। जैसे मैंने ये पांच खुद के लिए बनाई हैं, आप चाहो तो इसको भी बोल सकते हो। ये पहला है कि only good things come into my life, मतलब केवल अच्छी चीज़ें ही मेरी लाइफ में आती हैं। आप इसको बार बार जब बोलेंगे morning में तो कोई भी चीज़ जो आपके लिए सूटेबल नहीं है वो आ ही नहीं सकती आपकी लाइफ में। दूसरा, I am openly receive love, health, respect, abundance into my life. तो इसको भी आप हिंदी में करके बोल सकते हो कि मैं ओपनली, मतलब पूरी तरह से इन चीज़ों को रिसीव कर रही हूँ। कौन कौन सी? Love, health, peace, respect, abundance, मेरे जीवन में इसको मैं रिसीव कर रही हूँ और ओपनली मतलब बिल्कुल दिल से उस चीज़ को रिसीव कर रही हूँ। तीसरी, I am openly receiving my financial success in everything I do. मैं जीवन में जो कुछ भी करती हूँ उसको मैं, उसका जो भी फाइनेंशियल सक्सेस है उससे वो मैं दिल से रिसीव करती हूँ। उसके बाद जो फोर्थ है, I am nature's greatest miracle. और एक्चुअली हैं भी हम, इंसान की जो बॉडी बनी है या जो इंटेलेक्चुअल सिस्टम बना है वो वाकई में नेचर का ग्रेटेस्ट मिरेकल है। आप खुद सोचिए, इंसान ने क्या नहीं बना डाला, एरोप्लेन से लेके मोबाइल से लेके लाइट से लेके क्या नहीं बना डाला। तो इससे बड़ा नेचर का मिरेकल क्या हो सकता है। तो हम नेचर के ग्रेटेस्ट मिरेकल है, बस हम इसको भूल जाते हैं और अभी जो कुछ है हमारे पास हम दिन भर उसमें ही खोए रहते हैं, कभी इसकी प्रॉब्लम कभी उसकी प्रॉब्लम। वो ठीक है, सुनना है हमको, उसके लिए रिस्पॉन्स देना है, रिएक्ट नहीं करना है, बट कुछ टाइम अपने लिए देना है कि हमको जिसने बनाया उसके लिए हम वो कम से कम उसके दिए हुए गुणों को हम याद कर लें, यही हमारे लिए बहुत है। तो एक ये एफर्मेशंस भी बहुत अच्छी है कि मैं नेचर्स का ग्रेटेस्ट मिरेकल मतलब चमत्कार हूँ। और लास्ट जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है और वो एफर्मेशन है, I am enjoying every minute of my life, I am feeling super happy. तो ये सबसे अच्छी एफर्मेशंस मुझे लगती है, इसमें ना कॉम्प्लिकेशन ना कुछ, आप दिन भर भी बोल सकते हो इसको। तो इसको आप ज़रूर बोलिए कि मैं जीवन का हर एक पल हर एक मिनट को थॉरोली बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रही हूँ, I am feeling so much happy. जब आप ये डेली बोलोगे तो ये चीज़ें वायरिंग, हार्ड वायरिंग क्रिएट करती हैं आपके दिमाग में। कुछ टाइम के बाद आप नहीं भी बोलोगे तो भी आप हैप्पी ही रहोगे, क्योंकि हैप्पीनेस क्रिएट करना या हैप्पी रहना ये भी एक हैबिट है। जैसे हमें पढ़ने की आदत होती है, किसी और गेम को खेलने की आदत, वैसे ही खुश रहने की भी आदत होती है। तो आप इसको डेवलप कीजिए। ये छह तरह के एफर्मेशंस अगर आपको पसंद आए तो आप ये भी रिपीट कर सकते हो, वरना अपनी खुद की बनाइए और इस तरह से बोलिए। तो जब आप बेड से उठोगे तब तक आपका ये ग्रेटिट्यूड जो है ये कंप्लीट हो चुका होगा। उसके बाद आप वॉक करते समय मेडिटेशन वॉक भी कर सकते हो, या उस समय आप अपने जो लाइफ के जितने भी एरियाज़ हैं जिसके लिए आपने जो गोल सेट कर रखे हो, एफर्मेशंस बोलते हैं, चाहे हेल्थ के लिए हो, चाहे कैरियर, मनी, जो भी आपके लिए आपने बना रखे हो टारगेट गोल्स जो होते हैं ना एफर्मेशन, वो बोलिए। उस समय आप बहुत अच्छे मूड में रहोगे, क्योंकि ग्रेटिट्यूड दोगे तो अच्छे मूड में ही रहोगे। और लास्ट में आपने बोला ही है I am enjoying every minute of my life, तो आप अच्छे से एफर्मेशंस बोलिए। उसके बाद पंद्रह मिनट वॉक करने के बाद आप पंद्रह मिनट अपना स्क्रिप्टिंग लिख सकते हो। आपको जो उस दिन में अच्छा लगा, मैंने abraham hicks का जो पॉजिटिव पर्सपेक्टिव की बुक होती, पॉजिटिव एस्पेक्ट की जो डायरी है वो बना रखी है, तो मैं उसमें टेन टाइम्स ग्रेटिट्यूड देती हूँ, या जो मुझे उस टाइम लिखना रहता है वो मैं लिखती हूँ। तो फिफ्टीन मिनट्स, पंद्रह मिनट आप वो कर सकते हो। और लास्ट के पंद्रह मिनट में, कई बार पाँच मिनट बचते हैं, कई बार दस मिनट, तब मैं मेडिटेशन करती हूँ। मेडिटेशन बहुत सिंपल करती हूँ मैं, कई बार प्राणायाम से शुरू करना पड़ता है। अगर आपकी कंडीशन बहुत उस टाइम थक गए हैं या चलते चलते थक गए हैं या आप खुद इतना लिखने के बाद मेंटली कुछ ऐसा हौच पौच फील कर रहे हैं तो प्राणायाम बेस्ट है। तो आप प्राणायाम से शुरुआत कीजिए, उसके बाद में आप आँख बंद करके अपनी सांसों पे ध्यान दीजिए और स्टिलनेस मेडिटेशन भी कर सकते हो। बेस्ट मेडिटेशन है। एकार्ट टोली का अगर आप गूगल में या यूट्यूब पे सर्च करोगे स्टिलनेस मेडिटेशन तो वो आ जाएगा, फर्स्ट या सेकंड नंबर पे ही आता है। आप उसको लगा सकते हो और आप उसको स्टिलनेस की प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि जब हम स्टिल होते हैं ना तो हमारी इनर बीइंग वो ओवर पावर कर जाती, मतलब वो उसके सारे गाइडेंस हमारे सामने आ जाते हैं और वही हमारी लाइफ को फिर चलाती है। तो आप सोचिए गॉड हमारे अंदर है और गॉड की गाइडेंस के लिए हमने रास्ता साफ कर दिया और वो आ गई है, और वो अगर आपके दिन को चलाएगी तो कितना बेस्ट डे होगा, आप इमेजिन कीजिए। अभी से ही एक्साइटेड हो रहे हैं ना आप। तो बस यही चीज़ है कि मेडिटेशन में हम बाहरी विचारों से अपने आप को हटा देते हैं या कम कर देते हैं और हमारी इनर बीइंग उसको गाइडेड करने लगती है, तो फिर हम उसके अकॉर्डिंगली अपना पूरा डे स्पेंड करते हैं। तो इस तरह से आप वन आवर की routine फॉलो कीजिए और इवनिंग में भी शाम को ये कर सकते हो, बट मैं सिर्फ सोने से जस्ट पहले मेडिटेशन ही कर पाती हूँ। कभी पाँच मिनट, कभी दस मिनट, कभी एफर्मेशंस बोलिए, कभी इस तरह के जो म्यूज़िक वाले वीडियोस रहते हैं आप उसको लगा के और अपनी विश ऑलरेडी फुलफिल्ड हो गई है इस तरह से इमेजिन कीजिए, फील कीजिए और कब वो सच हो जाता है आपको पता ही नहीं चलता है। माय डियर फ्रेंड, ये जादू की तरह काम करता है। तो आई होप आपको ये routine अच्छी लगी होगी और अच्छी लगी है तो आप फॉलो कीजिए और मुझे बताइए कि इससे आपको कितना फ़ायदा हुआ। और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब।